दोस्तों कैसे हैं आप लोग। इसके पहले हम लोगों ने भूगोल में देशांतर रेखा में पढ़ लिया था, देशांतर रेखा के बारे में। आज पढ़ते हैं वही देशांतर रेखा का मानक समय। वो मानक समय, भारत का मानक समय क्या है। अगर भारत में देशांतर रेखा के परिप्रेक्ष्य में अगर हम लोग पढ़ना चाहें या पढ़ने का प्रयास करें तो देखिए जैसे ये ग्लोब हो गया आपका, इसी ग्लोब में अगर भारत की स्थिति देखनी हो, भारत कहाँ होगा, देखिए ये होगा जीरो डिग्री देशांतर रेखा, यहाँ से जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। तो अगर भारत कहीं होगा, जैसे मान लीजिए भारत यहाँ पे कहीं है, जैसे ये हो गया आपके इंडिया यहाँ पे, ये देखिए इसे मान लीजिए इंडिया की स्थिति हो गई, ये देखिए जैसे ये हो गया भारत की स्थिति। अब भारत इंडिया में कहाँ है, पूर्वी गोलार्ध में है। कहाँ पे है, पूर्वी गोलार्ध का देश है। ये जीरो डिग्री है, माने उत्तर पूर्वी गोलार्ध का भारत एक देश है। कहाँ होगा, जैसे देखिए अगर यहाँ देशांतर का गुजारे एक रेखा देखिए ये यहाँ गई, ये देशांतर रेखा देखिए यहाँ से जा रही है, माने भारत इन दो देशांतर रेखा के बीच या इन दो देशांतर रेखाओं के मध्य फैला हुआ है, या इन दो देशांतर रेखाओं के मध्य भारत स्थित है। अब अगर इसी भारत की, की कंपेयर बाहर यहाँ पे करते हैं, जैसे देखिए ठीक, अब हम भारत को पढ़ते हैं। अब भारत के पढ़ेंगे, देखिए एक रेखा यहाँ से गुजरेगी, देखिए ये यहाँ से और एक यहाँ से, एक गुजरात के पश्चिम से अरुणाचल प्रदेश के पूर्व से। तो यह जो देशांतर रेखाएं हैं इसी को पढ़ना है, क्योंकि हमारा जो अध्याय है आज वो भारत का मानक समय। तो मानक समय पढ़ने के लिए देखिए जो यह रेखा गुजरती है, ये गुजरती है आपकी अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेके संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट के मध्य भारत अवस्थित है, भारत स्थित है। माने इन दोनों रेखाओं के जो बीच है वह कितना है, अड़सठ डिग्री सात मिनट, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट। तो दोनों देशांतर रेखाओं के जो बीच की दूरी होगी, जो बीच की दूरी है वह लगभग कितनी होगी आपकी, लगभग है आपकी ये तीस डिग्री या तीस अंश। इसके पहले हम लोगों ने देशांतर रेखा में पढ़ लिया है, एक देशांतर रेखा में तीन चार मिनट का अंतर आता है, तो तीस देशांतर रेखा में तो लिखेंगे हम लोग तीस गुणे चार बराबर एक सौ बीस मिनट, मतलब हम कह सकते हैं टू आवर्स या दो घंटे का डिफरेंस होगा। कहां से, पूर्वी और पश्चिमी बिंदु पे। अब पूर्वी पश्चिमी बिंदु का मतलब क्या है, जैसे अगर सूर्योदय की बात करें, भारत में सूर्योदय कहाँ होगा, पहले पूर्व में होगा, अरुणाचल प्रदेश में होगा, अब कहाँ उसके बाद पूर्व में होगा, तो यहाँ। अब अगर अरुणाचल प्रदेश और गुजरात की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय गुजरात से दो घंटा पहले होगा। माने अगर अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय पांच बजे हो रहा है तो गुजरात में कितने बजे होगा, सात बजे, दो घंटे बाद होगा। तो इस दो घंटे बाद से क्या समस्या है उसको समझ लेते हैं। जैसे अगर कोई व्यक्ति गुजरात घूमने वाला अरुणाचल प्रदेश घूमने चला गया, जैसे आप ही अधिकारी या अध्यापक होने के बाद घूमने गए, जब हम यहाँ पहुंच के आप घूम रहे थे, ठीक, तो आपकी फ्लाइट मान लीजिए दिन के 10 बजे थी। कितने बजे थी? 10 बजे आपकी फ्लाइट थी। तो आप क्या करते हैं, यहाँ पे पहुंचते हैं कि आराम से 9 बजे पहुंचेंगे एयरपोर्ट, और उसके बाद 10 बजे से प्लेन है। लेकिन जब यहाँ पहुंचते हैं तो पता चला कि एक घंटे पहले प्लेन जा चुकी है। माने कि आप तो घंटे समझ के गए थे, 2 घंटे का अंतर होता है कि 10 बजे प्लेन है, 9 बजे पहुंचेंगे, तो पता चला एक घंटे पहले प्लेन मैंने 8 बजे ही जा चुकी है। कहेंगे 2 घंटा पहले, हाँ 2 घंटा पहले। क्यों? क्योंकि अरुणाचल प्रदेश का समय गुजरात से 2 घंटा पहले आता है। तो इस प्रकार एक ही देश में रहने वाले नागरिकों को इन प्रकार की समस्याएं हो जाती है। अब अरुणाचल प्रदेश वाला गुजरात घूमने गया तो वहां उसकी फ्लाइट 10 बजे का है, तो बेचारा 10 बजे पहुंचा, तो 2 घंटे बाद फ्लाइट है आपकी। तो एक ही देश में रहने वाले नागरिकों को इतनी प्रकार की समस्या है। माने जय डिग्री हम पूरब या पश्चिम की तरफ जाएंगे, क्या उतनी बार हम घड़ी मिलाएंगे 4 मिनट? ऐसा तो मुश्किल था। तो इस समस्या को खत्म करने के लिए, निपटाने के लिए क्या किया गया, भारत का मानक समय बनाया गया। ये भारत का मानक समय क्या है? अब इन दोनों का जो मध्य बिंदु निकाला गया, ये मध्य बिंदु कहां से निकलेगा? वह निकाला गया 7.5 अंश, माने 7 डिग्री 30 मिनट के गुणांक पर। कितने पे? 60 डिग्री 30 मिनट, माने 7.5 डिग्री के गुणांक पर इसको निकाला गया। जो भारत के बीच में बजेगा वही पूरे देश में बजेगा। बीच माने यहां से खींच दिया गया। अब यहां जो खींचा गया रेखा, जो यहां से जो रेखा खींची गई, जो रेखा खींची गई वह खींची गई 82 डिग्री 30 मिनट या, या 82 सही 1/2 डिग्री, इसे दो कह सकते हैं, साढ़े बयासी डिग्री या बयासी डिग्री, बयासी से 1/2 डिग्री। ये कहाँ है? पूर्व माने ईस्ट में है। तो हम ये कह सकते हैं जो भारत का मानक समय है वो कहाँ से, देखिए यहां से खींचा गया कि आपको दिखा रहे हैं आपको, ये दोनों थी, लेकिन वास्तव में अब कहां से खींचा गया, देखिए भारत का जो मानक समय खींचा गया वो इसके बीचों बीच से खींचा गया। देखिए यहां से, माने जो देश के बीच में बजेगा, यहां बजेगा वो पूरे देश में बजेगा। माने जो इस रेखा पर, देखिए जो इस रेखा पर बजेगा कहा गया वो पूरे देश में बजेगा। ये कहां से खींचा गया, यहां से। देखिए ये तो मैंने तो पूरे लाइन से खींच दिया, लेकिन वास्तव में कैसे खींचा गया, डायरेक्ट यहां से इसे खींच दिया गया, ठीक, यहां से खींच दिया गया। तो यह भारत के 5 राज्यों से जो भारत का मानक समय है कितने पे है, ये साढ़े बयासी डिग्री। कितने पे है ये, साढ़े बयासी डिग्री। कितने पे है, बयासी सही 1/2 डिग्री या बयासी डिग्री 30 मिनट या साढ़े बयासी डिग्री। कहां पे है ये, साढ़े बयासी डिग्री पर है। ये भारत का मानक समय है। ये क्या है, ये जीएमटी से साढ़े पांच घंटे आगे है। कहां से, जीएमटी से। जीएमटी क्या है, ग्रीनविच मीन टाइम। माने ये जो ये ग्रीनविच का टाइम है इससे कितना भारत आगे है, बयासी सही एक बटा दो डिग्री या बयासी डिग्री तीस मिनट आगे है। ठीक, समझ में आ गया आप लोग को। यह भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। पांच राज्य कौन से है? पहला तो अपना प्रदेश उत्तर प्रदेश, दूसरा उसके नीचे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश। इन पांच राज्यों से मान-, भारत का मानक समय गुजरता है। वो भी यह इलाहाबाद के नैनी के पास से गुजरता है। कहां से? इलाहाबाद के नैनी। अगर ऑप्शन भदोही दिया भदोही, अन्यथा मिर्जापुर भी आप लगा सकते हैं। मिर्जापुर के पास गोपीगंज। तो ये पांच स्थान चार ऐसे हैं जो परीक्षा में प्रश्न आते हैं, आप लगा सकते हैं। यह भारत का मानक समय इलाहाबाद के नैनी से या भदोही से या मिर्जापुर से या मिर्जापुर के निकट आ, क्या नाम बताया मैंने अपने, गोपीगंज से ये रेखा गुजरती है और भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। यह भारत का मानक रे-, रेखा हो गई। अब मानक समय कितना होगा? अब हमें जानते हैं कि एक डिग्री पूर्व में जाने में चार मिनट का समय लगता है और अगर हमें साढ़े बयासी डिग्री जाना है तो क्या करेंगे? तो गुणा कर देंगे। तो गुणा करेंगे क्या हो जाएगा, बयासी सही एक बटा दो में चार से गुणा करेंगे तो तीन सौ तीस मिनट आएगा। इसे घंटे में बदलेंगे तो आएगा प्लस पाँच घंटा तीस मिनट। ये प्लस पाँच घंटा तीस मिनट क्या है भाई? भारत का मानक समय जीएमटी से आगे है, जुड़ेगा ना, कितना जुड़ेगा? साढ़े पाँच घंटा। तो भारत का मानक समय ग्रीनविच से साढ़े पाँच घंटे आगे है। कहने का मतलब यदि इंग्लैंड में कोई मैच दिन के बारह बजे खेला जाएगा तो भारत में इसका प्रसारण साढ़े पाँच घंटे बाद अर्थात साढ़े पाँच बजे होगा। ठीक, इसका विपरीत भी होगा। यदि भारत में कोई मैच साढ़े छह बजे खेला जा रहा है शाम को तो उसका प्रसारण इंग्लैंड में कब होगा? साढ़े पाँच घंटा पहले, पीछे माने एक बजे। बस क्यों? क्योंकि साढ़े बयासी डिग्री पश्चिम जाना है। तो यह बात हमने देखा कि जीएमटी से पूर्व जाने में समय बढ़ता है, एक डिग्री में चार मिनट, साढ़े बयासी डिग्री में तीन सौ तीस मिनट माने साढ़े पाँच घंटा। तो भारत जीएमटी से साढ़े पाँच घंटा आगे है। ठीक, इस प्रकार इंग्लैंड में अगर कोई मैच खेला जाएगा उसका प्रसारण भारत में साढ़े पाँच घंटा बाद होगा, और भारत में है साढ़े पाँच घंटा पहले होगा, और भारत में होगा साढ़े पाँच घंटा बाद। माने पूर्व तरफ जाएंगे तो समय जुड़ेगा, पश्चिम तरफ आएंगे समय घट जाएगा। इस प्रकार जो भारत का मानक समय था यह मैंने आपको बता दिया, शायद आपको समझ में भी आ गया होगा। और यह परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण था जो मैंने आपको बताने का, समझाने का प्रयास किया। हम उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो आप इस वीडियो को अन्य लोगों तक पहुंचा दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और Telegram पे आप जुड़ जाइएगा। Telegram पे सर्च करिएगा दुर्गेश सर, बिना स्पेस दिए सर्च करिएगा D U R G E S H S I R Durgesh sir search करेंगे, आपको आएगा E-Learning With Durgesh, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। और साथ ही साथ Facebook page E-Learning With Durgesh पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और अन्य लोगों को शेयर करिएगा जिसको बेहतर लगे। और इसी तरह श्रृंखला चलती रहेगी। हम पूरी ज्योग्राफी सामान्य अध्ययन में पढ़ाएंगे जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसके बाद हम एक नोट्स टाइप का भी बोल दिया करेंगे लास्ट में, आप साथ में नोट्स भी लिखते रहेंगे, आपके लिए द बेस्ट होगा, मतलब आपके लिए बेहतर भी होगा। तो आप सभी लोग पढ़ते रहिए, साथ दीजिए, सभी को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा ताकि अन्य लोगों तक भी शेयर करने के बाद पहुंच जाए। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप सभी ग्रुपों में भेज दीजिएगा। तो आप सब लगातार पढ़ते रहिए, हम आपके साथ हैं और आप भी हमारे साथ रहिएगा, सफलता जरूर एक दिन मिलेगी। चलिए, जय हिंद, जय भारत।